फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है हमारा Sugarcane Leaf Hopper के Economic Importance and damages. तो यानी Sugarcane Leaf Hopper की आर्थिक महत्व क्या है और हानियां क्या हैं, तो आइए देखते हैं। फर्स्ट, फर्स्ट है Pyrilla Perpusilla. पायरेलिया के नाम से प्रसिद्ध है, यानी Pyrilla Perpusilla पूरा नहीं बोला जाता, ज़्यादातर लोग उसे पायरेलिया के नाम से जानते हैं और इसी से ये फेमस है। तो नेक्स्ट है Leaf Hopper गन्ने के अतिरिक्त ज्वार, बाजरा, मक्का, गेहूं आदि को प्रकोशित करता है। मतलब जो Leaf Hopper होता है वो केवल गन्ने के पौधों को ही इन्फेक्टेड नहीं करता, बल्कि ज्वार, बाजरा, मक्का, गेहूं आदि के पौधों को भी हार्म करता है। इसके निम्फ तथा अडल्ट दोनों ही फसल को नुकसान पहुंचाते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की है जिसमें आपको लाइफ साइकिल बताया है। तो लाइफ साइकिल में मैंने बताया था कि एग्स क्रैक होने के बाद निम्फ निकलते हैं और निम्फ से अडल्ट बनते हैं। तो जैसे ही निम्फ निकलते हैं वो लीव्स का रस चूसना शुरू कर देते हैं, यानी इसकी अडल्ट और निम्फ दोनों फॉर्म ही खेती को हमारी नुकसान करती हैं। यानी पत्तियां भाग से कोशिका द्रव चूसती हैं, इसके कारण पत्ती पीली पड़ जाती है और अंत में पत्ते पीले पड़कर गिर जाते हैं। तो अडल्ट और निम्फ दोनों ही लीफ से कोशिका द्रव यानी शेल शेप चूसते रहते हैं, जिसके कारण क्या होता है, हमारी जो पत्तियां होती हैं वो येलो हो जाती हैं और अंत में सूख कर गिर जाती हैं। Leaf Hopper का अधिक प्रकोप होने से गन्ने सूख जाते हैं। अब जो Leaf Hopper होते हैं उनकी ज़्यादा मात्रा होने से क्या होता है, गन्ने हमारे सूखने लगते हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में वो हार्म करने लगते हैं खेती को और गन्ने की खेती बर्बाद कर देते हैं। यह कीट एक तरल पदार्थ स्रावित करता है, इसको हनी ड्यू कहते हैं। तो जो Leaf Hopper होता है वो एक लिक्विड फॉर्म को स्रावित करता है, इसको हम हनी ड्यू कहते हैं। इस पॉइंट को आपको याद रखना है, कई बार ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में ये पूछ लिया जाता है। तो फ्रेंड्स, मेरा इरादा होता है आपको शॉर्ट में समझाना और उसके नोट्स प्रोवाइड कराना। तो आप लोग अगर कहीं भी ऑनलाइन क्लास या फिर कॉलेज की क्लासेस अटेंड करते हैं तो आपको पता होगा कि एक टॉपिक कंप्लीट करने में सेवन से एट डेज लगते हैं। और यहाँ पर आपको एक वीडियो देखना होता है छोटा सा, जिसमें आपको नोट्स भी मिल जाते हैं और आपकी समझ में भी आ जाता है, क्योंकि आजकल का टाइम वो है कि कोई भी बच्चा ज़्यादा लंबा टॉपिक समझने को रेडी नहीं होता। आपको नोट्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में pdf link मिल जाता है और मैं आपको नोट्स के हिसाब से ही बताती हूँ कि क्या इसका प्रोसेस रहता है। इसको हनी ड्यू कहते हैं। पत्तियों पर इस हनी ड्यू से ब्लैक स्कूटी मॉल्ट पैदा हो जाते हैं जो, जो पौधों की पत्तियों के फोटोसिंथेसिस को प्रभावित करते हैं। मतलब ब्लैक स्कूटी मॉल्ट बनने से फोटोसिंथेसिस होता है वो नहीं हो पाता और पौधे की पत्तियां प्रभावित होने लगती हैं, जिससे वो पीली पड़कर गिरने लगती हैं। इसके कारण पौधे से रस की क्वालिटी व क्वांटिटी दोनों ही कम हो जाती है।
तो फोटोसिंथेसिस जब नहीं होता है तो पौधा ग्रोथ नहीं करता और उसकी क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों ही कम हो जाती हैं। फ्रेंड्स, ये थे आपके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस एंड डैमेजेस। इसके बाद हम देखते हैं कंट्रोल यानी नियंत्रण। अंडों को एकत्रित कर नष्ट कर देना चाहिए या उन पर फिनाइल के पानी का छिड़काव करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, जो हमारी बुक्स होती हैं वो काफ़ी साल पहले छपी हुई होती हैं या फिर आप कह सकते हैं नोट्स होते हैं, बट आज के टाइम में इतना एडवांस टेक्नोलॉजी है कि हमारे पास बहुत से स्प्रे हैं, बहुत से रसायन हैं जिनके द्वारा हम ये सब कंट्रोल कर सकते हैं। बट यहाँ पर पॉइंट में हमने सिंपल लिख दिया है कि अंडों को एकत्रित कर नष्ट कर देना चाहिए या उन पर फिनाइल के पानी का छिड़काव करना चाहिए। भूमि में नाइट्रोजन की उपयुक्त मात्रा होनी चाहिए। तो ये थे आपके कंट्रोल। अब हम देखते हैं गन्ने के पांच हानिकारक कीट, मतलब गन्ने को हार्म करने वाले पांच हानिकारक कीट्स के नाम। सभी फसलों की तरह गन्ने को भी अनेक कीट संक्रमित करते हैं जो निम्नलिखित हैं। मेरे चैनल पर आपको zoology First Paper के पूरे नोट्स मिलने वाले हैं या फिर कह सकती हूँ मैं पूरा सिलेबस मिलने वाला है, और जो मैंने नहीं डाला है उन वीडियोस को मैं अपलोड करने वाली हूँ। तो अगर आपने वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाकर देख सकते हैं। और अगर आपके फ्रेंड्स को इसकी ज़रूरत है तो वीडियो शेयर करें। तो अब देखते हैं हम गन्ने के पांच हानिकारक कीट के नाम। Sugarcane top borer, sugarcane shoot borer, sugarcane root borer, sugarcane stalk borer, sugarcane leaf hopper. तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इजी रहते हैं, सब में शुगर केन है आपका top, top shoot root stalk leaf, ये चेंजेस रहते हैं। तो अगर आप इसको याद करते हैं तो आपको थोड़ा इंप्रेशन अच्छा पड़ता है एग्जामिनर के प्रति, तो आप इनको याद कीजिएगा। और thank you so much friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।